Play Deep Electronics Lab latest video. नमस्कार दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली आपके लिए और एक नया universal Android motherboard लेकर आ चुका हूं, जिसके साथ हमें Bluetooth और voice remote दोनों चीज़ देखने को मिल जाती है। और आज से पहले जितने भी आपको इस टाइप का motherboard के बारे में बताया था और टेस्टिंग करके दिखाया था, वो सारे के सारे 32 इंच और 24 इंच के लिए था। लेकिन ये वाला motherboard आप 43 इंच तक किसी भी टीवी के अंदर लगा पाओगे, चाहे आपके पास 24 इंच हो टीवी हो या आपके पास 32 इंच हो या 40 इंच हो, 42 इंच हो या 43 इंच, सारे टीवी के अंदर आप इस वाली motherboard को लगा पाओगे। लेकिन मैं कहूँगा कि ये स्पेशली बनाया गया है 40 और 42 और 43 इंच टीवी के लिए, यानी कि अगर आप इस motherboard को किसी भी 24 या 32 इंच टीवी के अंदर लगाओगे तो आपको थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इसको किसी भी 40 इंच, 42 इंच या 43 इंच टीवी के अंदर इंस्टॉल करोगे तो आपको कोई भी मॉडिफिकेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारे चीज़ इसके साथ बहुत ही आराम से सपोर्ट करेगा। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस वाली motherboard का जो नंबर है वो नंबर के आपको देखने को मिलेंगे। हमेशा की तरह इस वाली बोर्ड का भी नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे N.H352.801 version four. आपको एक चीज़ याद में रखना होगा कि अभी के लिए जितने भी मार्केट से स्मार्ट बोर्ड देखने को मिल रहा है, खास करके यूनिवर्सल टाइप का, उसके अंदर आपको इस टाइप का वर्जन देखने को मिल जाएंगे। सेम नंबर के motherboard के अंदर किसी किसी में आपको ये वाईफाई Bluetooth दोनों एक साथ देखने को मिलेंगे, किसी किसी बोर्ड के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ वाईफाई ही देखने को मिलेंगे। तो आपको वर्जन के साथ साथ आपको उसके साथ कितने एंटेनास देखने को मिलता है वो भी आपको चेक करना पड़ेगा, नहीं तो आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा। और जब भी आप किसी भी वेबसाइट से ऑर्डर करोगे या आप ऑफलाइन या किसी दुकान पे खरीदने जाओगे, उस समय आपको सारे चीज़ देखना है, देखने के बाद ही आपको लेना पड़ेगा। और इसके अंदर कितना रैम है, वो रोम है और इसके अंदर क्या-क्या सामान डाला हुआ है, सारे चीज़ हमको तब पता चलेगा जब मैं इसके अंदर एक हमारा पैनल को लगा के इसके अंदर सारे जो इंटरफेस है वो हम चेक करेंगे। अब पीछे साइड देखिए, पीछे साइड ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है और इसके अंदर मैक एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है और ये कितने वाट तक काम करेगा सारे चीज़ इसके पीछे लिखा हुआ है। तो ये तो हो गई हमारे बोर्ड के बारे में सारे जानकारी। अब इस रिमोट की अगर बात करें तो आप देखिएगा कि पहले जो एक बोर्ड के बारे में मैंने बताया था 32 inch Android motherboard जिसके अंदर Bluetooth और voice remote दोनों चीज़ था, तो उसके अंदर जो रिमोट हम लोगों को देखने को मिल रहा था उसके अंदर 1 से 9 ये जो बटन है ये बटन देखने को नहीं मिल रहा था। बाकी जो सारे बटन्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है उस छोटे से रिमोट के अंदर भी था, लेकिन उसके अंदर 1 2 ये जो डिजिट होता है ना, ये डिजिट का नंबर नहीं था, जिसके कारण अगर हमें उस motherboard के साथ कोई भी चेंजेस करना है सर्विस मेनू में जाके तो वो नहीं हो पा रहा था या पॉसिबल नहीं था, उसके साथ ये नंबर वाला रिमोट नहीं दिया था उसलिए। तो मैंने क्या किया था कि उस motherboard के साथ हम लोगों के पास से, यानी कि हमारे जो दीप इलेक्ट्रॉनिक सर्विस सेंटर है या दीप Electronics LAB है, हमारे तरफ से एक अलग से रिमोट सेट करके दिया था, ताकि जो लोग हमारे वेबसाइट से लोग खरीदेंगे बोर्ड तो उसको कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। अगर ऐसा भी कुछ इस बोर्ड के साथ होगा तो वो भी हम कोशिश करेंगे कि कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। लेकिन इसके अंदर देखिए बटन भी दिया हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि हमें रेजुलेशन और सर्विस मेनू खोलने के लिए हमें कोई भी दूसरे रिमोट की जरूरत नहीं पड़ेंगे। और यहाँ पे कुछ जो डेडिकेटेड बटन दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स और यूट्यूब, ये तीन डेडिकेटेड बटन और एक माउस का बटन दिया गया है। तो ये बटन प्रेस करोगे तो आपका जो कंट्रोलिंग सिस्टम हो जाएगा हमारे टीवी इंटरफेस के अंदर, वो सारे के सारे माउस जैसा काम करेगा और रिमोट माउस के तरह काम करेगा। तो मैं थोड़ा सा इसको मैं उठाता हूँ और यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे बटन दिया गया है, ये घूमता है दोस्तों, ये घूमता रहेगा जैसे कि आपको माउस के अंदर देखने को मिलता है, वही सेम आपको स्क्रॉल डाउन यानी कि ऊपर नीचे करने के लिए ये दिया गया है। ये चीज़ मैं आपको मैं दिखाऊंगा। तो अब मैं क्या करता हूँ कि हमारा जो लैपटॉप का एक डिस्प्ले है, उस डिस्प्ले को मैं इस motherboard के साथ कनेक्शन करता हूँ और कनेक्शन करके देखता हूँ कि इसके अंदर जो सारे फीचर्स दिया हुआ है वो फीचर्स कैसे काम करता है। और इसके साथ एक पर्ची भी मिला है, पर्ची के अंदर क्या क्या लिखा हुआ है ये भी एक बार देख लीजिए, ताकि इन फ्यूचर में आपको कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े इस बोर्ड को खरीदने के बाद। देखिए अगर मेन बोर्ड के बारे में जो जानकारी पहले दिया हुआ है यानी कि रेजुलेशन, यहाँ पे आपको डिफॉल्ट यानी कि पहले से जो सेट किया हुआ मिलेगा रेजुलेशन, वो आपको तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ यानी कि एच डी रेजुलेशन सेट किया हुआ आपको देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको फुल एच डी सेट करना है तो यहाँ पे आपको input zero three six six two press करना पड़ेगा और एच डी के लिए zero three six six one आपको ये पता चल गया है। और उसके बाद अगर आपको इसके अंदर फैक्ट्री सेटिंग के अंदर कुछ भी चेंजेस करना है तो इसके लिए आपको इनपुट 208 प्रेस करना है। उसके साथ ही साथ हमें जो देखने को मिल रहा है यहाँ पे सोनी, सैमसंग, एलजी, ये जो लोगो है ना, ये लोगो आपको डायरेक्टली सेट करने के लिए आपको बटन्स देखने को मिल जाएंगे। सोर्स 000 प्रेस करोगे तो आपको सोनी का लोगो सेट हो जाएगा। सोर्स 888 प्रेस करोगे तो सैमसंग का लोगो सेट हो जाएगा। सोर्स 999 प्रेस करोगे तो आपका एलजी का लोगो सेट हो जाएगा। जब टीवी को चालू करोगे उस समय आपको दिखाई देगा। और उसके साथ सोर्स 111 प्रेस करोगे तो ब्लू स्क्रीन सेट हो जाएगा। उसके नीचे आपको दिया हुआ है best picture and sound quality, best quality for power supply. तो चलिए एक बार देख लेता हूँ कि इसके अंदर जो पावर सप्लाई दिया हुआ है, इसके अंदर जो चॉपर ट्रांसफार्मर आप देख रहे हो, यहाँ पे चॉपर ट्रांसफार्मर का काफ़ी अच्छा खासा बेस दिया हुआ है। उसके साथ ही साथ कैपेसिटर भी अच्छे क्वालिटी का इस्तेमाल किया गया है। बाकी इसके अंदर जो मॉसफेट है ना, मॉसफेट थोड़ा सा छोटा साइज का साइज का इस्तेमाल किया गया है एसएमडी होने के कारण। तो एसएमडी होने से क्या होगा कि पीछे का जो हीट सिंक है ना वो भी काम कर जाएगा, मतलब चलने लायक है। यहाँ पे जो रेक्टिफायर इस्तेमाल किया गया है वो भी अच्छे क्वालिटी का इस्तेमाल किया गया है। अब बारी आते हैं इसको चेकिंग करने के लिए कि इसके अंदर क्या क्या सामान दिया गया है, वो चेक करने के लिए हमें इस पैनल को अब इस motherboard के साथ कनेक्शन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने पैनल रख दिया हूँ और ये motherboard हम लोग यहाँ पे रखता हूँ। और यहाँ पे रखने के बाद इसका जो एल केबल हम लोग को बना के रखा हूँ, क्योंकि ये पैनल हमारा 3.3 वोल्ट का है और इस motherboard के जो एल कनेक्टर है इसमें से निकलेगा 12 वोल्ट। अगर डायरेक्टली इस पैनल को हम इसके साथ कनेक्शन कर देंगे तो एक सेकंड के अंदर हमारा पैनल खराब हो जाएगा। इसीलिए इसको मॉडिफाई करने के लिए ये वाला एल केबल को हमने बनाया हूँ। तो बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट करके पूछते हैं कि किसी भी अगर इसके अंदर 5 वोल्ट का पैनल डालना है तो उसके लिए जंपर नहीं दिया हुआ है, तो हमें क्या करना पड़ेगा उसका सेट करने के लिए वोल्टेज। तो आप क्या कर सकते हो कि इस टाइप का एक जो वोल्टेज मॉड्यूल होता है और वोल्टेज कन्वर्टर होता है, तो ये लगा के आप वो कर सकते हो, यानी कि लगा सकते हो, कनेक्शन कर सकते हो। ये क्या करता है एक्चुअली कि इसके अंदर हम वोल्टेज देंगे एक फिक्स वोल्टेज, चाहे वो 12 वोल्ट हो, तो उसमें से आप क्या कर सकते हो कि 5 वोल्ट, 3.3 वोल्ट, 2.5 वोल्ट अलग अलग वोल्टेज आउटपुट ले सकते हो। और क्योंकि ये हमारा पैनल 3.3 वोल्ट का है, इसलिए इसके अंदर 12 वोल्ट देके और इसके आउटपुट में हमारा 3 वोल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस कनेक्टर को जब हम इस motherboard के लगाएंगे तो इस motherboard के अंदर से 12 वोल्ट इस वोल्टेज डिवाइडर या वोल्टेज रेगुलेटर पे जाएगा और उसके बाद इसके आउटपुट से 3.3 वोल्ट निकाल के हमारे इस पैनल तक पहुंच जाएगा। एक्चुअली ये वोल्टेज डाउन का काम करने के लिए हमने इसको लगाया हूँ। अब देखिए सबसे पहले ये जो एल बी डी एस कनेक्टर है ये हम यहाँ पे लगाएंगे, जो कि एक नंबर साइड यहाँ पे जो और आपको व्हाइट एक डॉट देखने को मिल रहा है, तो इस तरीके से हम लगाएंगे। ये हमारा लग गया एल बी डी एस केबल। अब बारी आते हैं कि इसका बैकलाइट को चलाने के लिए 12 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे एक कनेक्टर दिया हुआ रहता है, तो इसको देख के हम यहाँ पे लगा देंगे। बैकलाइट हो गया है। अब देखिए इस टाइप का बोर्ड के अंदर हमें प्रॉब्लम क्या देखने को मिलता है कि हमने पिछले बार भी दिखाया था, इसके साथ हमें कोई भी सेंसर देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपको ये बोर्ड किसी दूसरे जगह से खरीदना है तो आपको अलग से इसका सेंसर और बटन्स भी खरीदना पड़ेगा। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इस वाली motherboard के साथ जब भी हम लोग अपने ऑनलाइन स्टोर पे अवेलेबल कराऊंगा तो इसके साथ आपको हमारी तरफ से एक सेंसर भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो इसमें क्या होगा कि आपको दूसरे जगह पे कोई भी ज़रूरत नहीं है जाने की कि हमें सेंसर कहाँ पे मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये जो सेंसर है ना इस टाइप का बोर्ड का, ये सेंसर हमें मार्केट से आसानी से नहीं मिलता है। लेकिन हमारे पास इकट्ठा करके रखा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को कोई भी दूसरे जगह पे जाना ना पड़े, इसलिए। तो चलिए अब मैं इसके अंदर पावर कॉर्ड और इसका सेंसर, उसके साथ साथ जो बटन्स होता है उसका कनेक्शन कर देता हूँ, और उसके बाद फर्स्ट जो इसके अंदर हमें देखने को मिलेंगे स्क्रीन, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए हमने पावर कॉर्ड और इसके अंदर सेंसर लगा लिया हूँ। अब मैं इसके अंदर एसी सप्लाई के साथ कनेक्शन करता हूँ और उसके बाद स्विच को ऑन करता हूँ। जैसे ही स्विच को ऑन करा तो यहाँ पे देखिए रेड एलईडी जलना शुरू हो चुका है। अब ये ऑटोमेटिकली तो स्टैंड बाय से रिलीज नहीं होगा, इसलिए हम एक काम करेंगे कि ये जो हमें इसके साथ रिमोट मिला है इसके अंदर हम सेल डालेंगे, और सेल डालने के लिए इस प्लास्टिक को हमें हटाना पड़ेगा। और इसका क्वालिटी देखिए एकदम एकदम चकाचक प्रीमियम क्वालिटी का ये रिमोट हमें देखने को मिलता है, और बहुत ही अच्छे क्वालिटी का, ऐसा क्वालिटी का रिमोट मैंने आज तक नहीं देखा हूँ, बहुत ही अच्छे क्वालिटी का रिमोट है। अब इसके साथ हमें सेल को डालना पड़ेगा, और इसके अंदर सेल डालने के लिए हमें चाहिए डबल ए बैटरी। बहुत सारे आपको रिमोट के अंदर ट्रिपल ए बैटरी देखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर हमें डबल ए बैटरी डालना पड़ेगा, यानी कि जो मोटा साइज का इस टाइप का बैटरी है ना, ये आपको डालना पड़ेगा। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस टाइप का रिमोट जब भी आपको मिलेंगे और आप खरीदोगे तो इसके अंदर ट्राई कीजिएगा कि एल्कलाइन बैटरी डालने के लिए। अगर नॉर्मल बैटरी डालोगे तो ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, अगर इसके अंदर एल्कलाइन बैटरी डालोगे तो आपको 2-3 महीने तक बैटरी चल जाएगा।
तो खास करके क्या होता है कि इस टाइप का बैटरी का जो कीमत है ना, आपको एक एक पीस का दस रुपये में मिलेंगे, लेकिन जो एल्कालाइन बैटरी होता है वो आपको पच्चीस रुपये से शुरू होता है, तेईस रुपीज़, चौबीस रुपीज़, पच्चीस रुपीज़ में आपको एक एक पीस मिल जाएंगे, तो उसका लाइफ ज़्यादा रहता है। तो चलिए हम इसके अंदर सेल डाल देता हूँ। ये हमने सेल डाल दिया, उसके बाद इसका बैक साइड को मैं लगा देता हूँ। और अब चलिए मैं क्या करता हूँ कि इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, इसको प्रेस करके हमने प्रेस करा और प्रेस करने के बाद देखिए कि इसके अंदर कोई भी रिस्पॉन्स हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और एक बार एक बार प्रेस करता हूँ, कोई भी देखिए कोई भी रिस्पॉन्स हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे कि हमारे पास जो universal remote है उस universal remote के माध्यम से मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। और ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि ये हमारा क्योंकि Bluetooth वाला रिमोट है, इसलिए जब तक हम इसके अंदर इस रिमोट को पेयर नहीं करेंगे तो ये रिमोट काम नहीं करेगा। और जब आप हमारे वेबसाइट से ये वाला कोई भी motherboard खरीदोगे यूनिवर्सल, तो हम लोग क्या करता हूँ कि उसको टेस्टिंग और चेकिंग करने के बाद ही भेजता हूँ। अगर कोई भी ऐसा प्रॉब्लम आया कि रिमोट काम नहीं करता है तो मैं उसको पेयरिंग करता हूँ Bluetooth कनेक्शन के जरिए, उसके बाद ही भेजता हूँ, ताकि आप लोगों के पास जाने के बाद कोई भी आपको दिक्कत ना आए। तो चलिए इसको मैं अपने दूसरे रिमोट के ज़रिए इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि हमारा ये वाला रिमोट भी काम करना शुरू कर दिया है। मैं इसका वॉल्यूम को बढ़ाता हूँ तो देखिए यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहा है। और ये क्यों हो रहा था, क्योंकि हमने ये जो सेंसर लगाया था वो सेंसर सही से कनेक्शन नहीं हो पाया था। तो हमने क्या किया कि दूसरा सेंसर को मैंने इसके अंदर लगा के मैं चेक करा तो रिमोट हमारा काम कर रहा था, लेकिन इसका जो Bluetooth वाला काम करेगा कि नहीं ये भी आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसके साथ वाईफाई को कनेक्शन करता है, और वाईफाई को कनेक्शन करने से पहले ये जो अभी पिक्चर आपको देखने को मिल रहा है इस टाइप का, मैं पिक्चर को सबसे पहले सही कर लेता हूँ। तो इस तो यहाँ पे मैं इस रिमोट को यहाँ पे रखता हूँ, इस सेंसर को, और उसके बाद आपको रिमोट प्रेस करके दिखाता हूँ ताकि आपको लगे कि हमें दूसरे रिमोट से काम नहीं कर रहा हूँ। तो हम यहाँ पे प्रेस करेंगे तो सबसे पहले जो पर्ची रखा हुआ था मैं पर्ची को देख लेता हूँ एक बार कि उसके अंदर सर्विस मेनू में जाने के लिए क्या कोड डाला हुआ है और वो सेम टू सेम कोड यहाँ पे काम करेगा कि नहीं। यहाँ पे इनपुट 208 लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे सोर्स 208 हमने प्रेस करा और यहाँ पे देखिए सर्विस मेनू ओपन हो चुका है। अब हम जाएंगे पैनल सेटिंग के अंदर। तो पैनल सेटिंग कहाँ पे है वो एक बार देख लेता हूँ। यहाँ पे पैनल सेटिंग लास्ट में से तीन नंबर पे है, तो मैं यहाँ पे नीचे चलता हूँ और नीचे चलने के बाद यहाँ पे देखिए पैनल सेटिंग आ गया है। मैं इसके ऊपर ओके कर लेता हूँ और ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए एल बी डी एस मैपिंग लिखा हुआ है एक दो तीन नंबर पे, यहाँ पे वन लिंक लिखा हुआ है या सेट करा हुआ है, मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए यहाँ पे सिक्स बिट मैंने कर दिया है, बीट सेट हमने सिक्स बिट कर दिया है और इंडेक्स इलेवन मतलब जो कनेक्शन करा हुआ था वही करा हुआ है, सिर्फ हमने इसका एट बिट से सिक्स बिट में सेट कर दिया हूँ। उसके बाद देखिए पिक्चर अभी हमारा ओके आ चुका है। अब दूसरे हम जो काम करेंगे, अब होम पे चलते हैं और इसको एग्जिट कर देते हैं। और एग्जिट करने के बाद चलेंगे सेटिंग के अंदर। यहाँ पे सेटिंग डाला हुआ है, तो सेटिंग के ऊपर जाने के बाद हम क्या करेंगे कि इसका जो वाईफाई वाईफाई का जो कनेक्शन है, नेटवर्क कनेक्शन, ये मैं कर लेता हूँ। हमारा जो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वायर कनेक्शन सेट करा हुआ है। मैं यहाँ पे वायरलेस कर लेता हूँ और वायरलेस करने के बाद नीचे हमारा ये कनेक्शन आ जाएगा। और आने के बाद हम क्या करेंगे कि डिसकनेक्टेड करा हुआ है तो मैं इसको ओके करूँगा। और ओके करने के बाद देखिए कि हमारा ये एड्रेस आ चुका है। इसको ओके करने के बाद मैं यहाँ पे अपना जो पासवर्ड है मैं पासवर्ड को डाल देता हूँ। यहाँ पे हमारा वाईफाई भी कनेक्टेड हो चुका है, मतलब यहाँ पे वाईफाई भी सही से काम करेगा। अब मैं इसको एक बार चेक कर लेता हूँ कि इसके अंदर जो specification है वो क्या-क्या दिया हुआ है। तो इसके लिए हमें फिर से चलना पड़ेगा सेटिंग के अंदर। तो क्योंकि हमने यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाएंगे और उसके पीछे देखिए सारे कुछ आ चुका है। स्मार्ट टीवी के अंदर जो भी चीज़ आपको देखने को मिलता है सारे चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और फिलहाल चलते हैं हम सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जाने के बाद हम जाएंगे यहाँ पे सिस्टम इंफॉर्मेशन के अंदर, ओके करेंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे इंटरनल स्टोरेज सोलह जी बी, जो मेमोरी यानी कि रैम आपको टू जी बी देखने को मिल रहा है। और उसके बाद एंड्रॉयड वर्जन ट्वेल्व देखने को मिल रहा है। और बोर्ड का जो मॉडल नंबर था आपको यहाँ पे N dot H three five two dot eight zero one V four यानी कि जो नंबर इस बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ था सेम टू सेम आपको इसके अंदर भी देखने को मिल रहा है। और अगर हम नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको प्रोसेसर देखने को मिलेगा, फोर कोर का प्रोसेसर यानी कि क्वाड कोर का प्रोसेसर लगा हुआ है। और जीपीयू आप यहाँ पे देख सकते हो वर्जन सेवन का आर्मेनी आर्मेवी का वी सेवन ए लगा हुआ है, जो कि इसका परफॉर्मेंस हमें सही से देखने को मिलेंगे। और इसका रिस्पॉन्स टाइम कितना फास्ट इसका रिस्पॉन्स टाइम हम देख लीजिए। मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ और प्रेस करने के तुरंत बाद ही आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, मतलब रिस्पॉन्स टाइम काफ़ी ज़्यादा अच्छा हमें देखने को मिल रहा है। अब बारी आती है कि इसके अंदर हमने जो voice remote का दावा किया था, क्या ये वॉइस सर्च काम करेगा कि नहीं, इसको चेक करने के लिए यहाँ पे रिमोट के ऊपर एक बटन दिया हुआ है, आप देख रहे हो। तो मैं इसको प्रेस करता हूँ और प्रेस करने के बाद ही देखिए यहाँ पे Bluetooth फंक्शन आ चुका है। और जैसे प्रेस करा यहाँ पे देखिए ओ आई सी एफ आ चुका है। ये कनेक्शन हमें पेयर करना पड़ेगा। जैसे ही इस voice remote को प्रेस करा तो यहाँ पे ये आ चुका है और हम नीचे जाएंगे और ये जो आप रिमोट का कनेक्शन देख रहे हो ना ओ आई सी एफ करके, इसको हम ओके करेंगे और जैसे ओके करेंगे पेयर हम कर लेंगे रिमोट के साथ। यहाँ पे पेयरिंग शुरू हो चुका है और पेयर भी हो चुका है। अब हमारे voice remote काम करना चालू कर जाएगा। यहाँ पे डिवाइस कनेक्टेड दिखा रहा है। तो अब चलिए देख लेते हैं कि ये वाली voice remote कैसे एक्सेस करना है, कैसे यूज़ करना है। तो इसके लिए ये जो हमारा वॉइस वाला बटन है जिसके ऊपर माइक का सिंबल दिया हुआ है, इसको फिर से हम प्रेस करेंगे और जैसे प्रेस करेंगे आप यहाँ पे देखिए, मतलब अब बोलने के लिए बोल रहा है, जो भी मैं बोल रहा हूँ ना सारे के सारे यहाँ पे लिखा हुआ आपको देखने को मिल रहा है। अभी भी लिख रहा है, देखिए जो भी मिल रहा बोल रहा हूँ सारे के सारे कुछ लिख रहा है। तो मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ और थोड़ा सा मैं ए, मतलब बिना कोई बात करके इसको सर्च करके दिखाता हूँ आपको। ओपन यूट्यूब, यहाँ पे देखिए ओपन यूट्यूब बोला और ओपन हो चुका है। और आपको कैसे पता चलेगा कि जो वॉइस आप बोल रहे हो वो काम कर रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे देखिए एक अच्छा चीज़ दिया गया है कि जैसे मैं इस बटन को प्रेस करूंगा ना, तो यहाँ पे आपको जो एक रेड बटन दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको एक एलईडी जलने के लिए देखने को मिल रहा होगा। जब तक ये जलेगा उस टाइम, जब ये जलेगा ना उस टाइम जो भी बोलोगे सारे कुछ आपको यहाँ पे बोर्ड के अंदर चल जाएगा, जो भी बोलोगे सारे कुछ वहाँ पे चल जाएगा। ये चीज़ मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। अभी हमारा यूट्यूब खुल गया है और उसके बाद फिर से मैं इसको प्रेस करता हूँ, यहाँ पे एलईडी जल गया। और देखिए जलने के बाद ये जब बंद हो गया ना, और बंद होने के बाद यहाँ पे जो मैंने बोला, बोला था कि यहाँ पर एलईडी जल गया, तो ये लिखा आ गया है। मतलब जब तक जितने देर तक ये जलेगा उतने टाइम तक आप जो भी बोलोगे सारे कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब तो अभी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे यूट्यूब खुला हुआ है। तो यूट्यूब चैनल के अंदर मैं सर्च करता हूँ अपना ही चैनल इस voice remote के माध्यम से, तो मैं इसको प्रेस करके सर्च करता हूँ। पहले Deep Electronics Lab latest video, देखिए जैसे ही मैंने ये बोला Deep Electronics Lab latest video आ चुका है। और उसके बाद आप यहाँ पे कुछ भी चीज़ प्ले कर सकते हो। यहाँ पे हमने जो फाइव टाइप का कॉम्बो motherboard के बारे में बताया था वो भी चालू हो जाएगा। एक बार पिक्चर क्वालिटी देख लीजिए और उसके बाद आपको और भी कुछ सर्च करके दिखाता हूँ इस voice remote के माध्यम से। मैं स्किप कर देता हूँ ऐड, और ऐड स्किप करने के बाद देखिए कितना मस्त आपको पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल रहा है। अब देखिए voice remote के माध्यम से ही इस वीडियो को मैं क्लोज करके भी दिखाता हूँ। प्लीज़ क्लोज यूट्यूब, जैसे बताया देखिए हमारा वीडियो क्लोज हो चुका है। और उसके बाद मैं होम पेज पे चलता हूँ, फिर मैंने इसको प्रेस करता हूँ गो टू होम। यहाँ पे यूट्यूब के अंदर ही होम आ चुका है। मतलब ये रिमोट के ज़रिए आप डायरेक्टली जो होम होता है ना हमारे motherboard सिस्टम का, वहाँ पे नहीं जाएगा। तो मैं यहाँ पे होम बटन है, इस होम बटन को प्रेस कर देता हूँ। और होम बटन को प्रेस करने के बाद देखिए कि हमारा ये होम, होम स्क्रीन पर आ चुका है। और होम स्क्रीन पर आने के बाद मैं थोड़ा सा वेदर वगैरह चेक करके देख लेता हूँ कि इसे इसे दिखाता है कि नहीं। टू डेज वेदर, देखिए टू डेज वेदर मैंने बताया और यहाँ पे 85 डिग्री फ़ारेनहाइट आ चुका है, यानी कि थोड़ा सा गर्मी बढ़ चुका है। और यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे वेडनेसडे को यानी कि ये बारिश होने के चांसेस है, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको दिखा रहा है। मतलब ये हमारा voice remote बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। तो दोस्तों आपको इस वाली motherboard के बारे में सारी जानकारी आपको मिल चुका होगा और आपको ये भी आइडिया हो चुका है कि आपको ये वाली motherboard लेना है कि नहीं। यार रिमोट को देखिए कि कितना प्यारा सा क्यूट सा और कितना प्रीमियम क्वालिटी का रिमोट है। और इस रिमोट के माध्यम से आप voice remote या वॉइस सर्च करके सारी कुछ चीज़ कर सकते हो। तो अगर आपको ये वाली motherboard चाहिए तो आप हमारे online store Deep Electronics lab shop dot in वहाँ से ले सकते हो। जब हम लोग यहाँ से आपके पास बोर्ड को भेजूंगा, इसी प्रकार से चेक करके भेजूंगा। सारे जो रिमोट का कनेक्शन होता है, जो भी पेयरिंग का काम होता है, हम अपने एड लैब पर उसको पेयर करूंगा। उसके साथ ही साथ ये जो सेंसर हम अपने तरफ से दे रहा हूँ, अगर दूसरे जगह से आप ये motherboard खरीदोगे तो आपको ये सेंसर आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएंगे आपके पास कि ये काम कैसे करेगा, क्योंकि इसके अलावा पहले बार तो काम नहीं करेगा और हम यहाँ पे सेट करके भेजूंगा तो आपको कोई भी टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसलिए हमारे पास ये कुछ लिमिटेड क्वांटिटी में है। जिन लोगों के पास 40 इंच, 42 इंच या 43 इंच का टीवी है, LED TV, और उसके अंदर आप Android board को लगाना चाहते हो, अपने Android board ख़राब हो चुका है तब भी आप लगा सकते हो। या अगर आपके पास नॉर्मल टीवी है और उस टीवी के अंदर आप Android board लगाना चाहते हो तो ये आपके लिए बेस्ट बोर्ड होगा, क्योंकि जब हमारे वेबसाइट से इस टाइप का कोई भी सामान आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है तो कब स्टॉक में आएगा हमें भी नहीं पता होता है, और उसके बाद आप लोगों को बहुत दिन तक वेट करना पड़ता है। इसलिए आप स्टॉक में है, जिनको चाहिए आप ये वाली बोर्ड ले सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वाली वीडियो के अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा जानकारी मिला है एंड्रॉयड Universal motherboard के बारे में, जो कि 40 इंच, 42 इंच और 43 इंच के लिए बेस्ट motherboard है। अगर फिर भी आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द करूंगा और हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना दिया जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।